Hello, good afternoon friends. मैंने आज शेयर मार्केट के अंदर काफ़ी सारा जो माल है वो बेचा है और uh, दो STOCKS में मैंने इंटरडे भी करी है, that is Thomas Cook and D C X Systems. मैं आपको ये सब कुछ दिखा तो नहीं सकता हूँ इंटरडे ट्रेडिंग, क्योंकि रीज़न is के ये सारा दिन का चक्कर होता है ये। हाउएवर दोस्तों, आज मैंने जो है ना सेल लेने का डिसीजन दो बजे से लिया। सबसे बड़ा डिसीजन तो ये था कि आज जो है आखिरी दिन है महीने का, और as a matter of standard practice मैं जो करता हूँ कि मेरे को हर महीने, जैसे मेरे पास तीन STOCKS हैं, तीन सॉफ्टवेयर्स हैं या तीन डीमैट अकाउंट हैं, तो हर डीमैट अकाउंट के अंदर जो है मैं एक महीने में approximately thirty five to forty thousand rupees मैं प्रॉफिट निकालता हूँ। तो आज उसकी आखिरी दिन था, तो इसलिए मेरे को प्रॉफिट बनाना जो था ज़रूरी हो गया था। और वैसे भी आज मैं बीस दिन के बाद करीब करीब बुक कर रहा हूँ प्रॉफिट। तो अब देखते हैं कि आज ये देखिए यहाँ पर ये दिखा रहा है, यहाँ पर मैंने छब्बीस स्टॉक बेचे हैं। दो स्टॉक जो है उसमें से कैंसिल हो गए। कैंसिल इसलिए हुए कि एक एक तो जो थॉमस कुक था उसके अंदर मतलब I could not sell, दो बारी मैं सेल नहीं कर सका क्योंकि ये ए एस एम के अंदर था। और दूसरी बात यह है कि आज एक I P O था, तो उस I P O के अंदर आ, मैं, मैं पार्टिसिपेट नहीं कर सका। तो ये मेरे STOCKS हैं जिसको मैंने सेल किया है। और ये देखिए लिखा हुआ है Thomas Cook rejected by this. उसका वो रीज़न सिर्फ यही था कि मैं दोबारा इसको सेल नहीं कर सका। ए, एक बार ही बाई सेल किया, दोबारा इसको जो है मैं सेल नहीं कर सका, कंफ्यूजन हो गया मेरे को थोड़ा सा। एनीवे छब्बीस स्टॉक बेचे जिसके अंदर से करीब दो लाख सत्तर हज़ार रुपये के स्टॉक मैंने आज बेचे हैं। तो ये बेचने का एक तो रीज़न था कि मेरे को इसके अंदर आज बीस हज़ार रुपये का प्रॉफिट बुक करना बहुत ज़रूरी था। और दूसरी बात ये थी कि जो NIFTY और BANK NIFTY जो थे दोनों का नेगेटिव दोनों ने सिग्नल दिए थे। तो आज सुबह ये कंफर्म हो गया था कि ये जो नेगेटिव सिग्नल दिए हैं इन्होंने, तो आज मार्केट जो है वो नेगेटिव के अंदर ही क्लोज होगी। और अभी देख लीजिए तीन बज के पंद्रह मिनट हुए हैं और मार्केट जो है ना, ये जो एन एस ई है जो ये ये माइनस सिक्सटी फाइव है और जो बी एस ई इंडेक्स है ये ये एक सौ अठहत्तर है, ठीक है। NIFTY सिक्सटी फाइव माइनस और ये वन सेवेंटी एट माइनस। तो फ्रेंड्स अब सवाल ये है कि मैंने प्रॉफिट तो मैंने बुक कर लिया है, लेकिन उधर प्रॉफिट बुक करने का सवाल नहीं है। अब देखिए जितने भी मैंने डिसीजंस लिए हैं ना, मोस्ट ऑफ the decision मैंने लिए हैं ग्यारह बज के छः मिनट के ऊपर। तो सवाल है कि ये ग्यारह बज के, ये देखिए मेरे कुछ STOCKS हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, छब्बीस स्टॉक हैं सब मिला के ये।
और ये छब्बीस वो स्टॉक है जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि कैसे मैं STOCKS को ना सेलेक्ट करता हूँ, नंबर वन। और दूसरी बात ये है कि जो मैंने स्टॉक सेलेक्ट किए थे उसके अंदर से फिर मैं उसको अपने हिसाब से थोड़ा सा रीसेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे एविएशन निकाल देता हूँ, शुगर निकाल देता हूँ, माइनिंग निकाल देता हूँ, इन, इन STOCKS में मैं डील नहीं करता हूँ। तो कुल मेरे पास करीब पैंतालीस STOCKS की लिस्ट है और वो पैंतालीस स्टॉक में जो है मैं ट्रेड करता हूँ तीन महीने के लिए। अभी भी देखिए मैं मेरे पास बाकी बुक करने के लिए जो है ये छः लाख छः छः पाँच हज़ार नब्बे पाँच हज़ार नौ सौ रुपये का मैं प्रॉफिट बुक कर सकता हूँ। मैं सोच रहा हूँ चलिए कर ही लेता हूँ, क्योंकि क्या कर रहे हैं इसको ज़बरदस्ती रख के, मंडे को तो इसको वापस ख़रीदना ही है। तो चलिए सबसे पहले मैं ज़ेंसार टेक्नोलॉजी है, इसमें मेरे को पंद्रह सौ का फ़ायदा हो रहा है। तो मैं ज़ेंसार टेक्नोलॉजी का जो स्टॉक है ये मैं पचास के पचास शेयर जो है ना इसको बेच देता हूँ, आपके सामने बेच रहा हूँ। ये ये ये, ये डिलीवरी दे रहा हूँ मैं, और ये मैंने सेल कर दिए, राइट। अच्छा, ज़ेंसार टेक्नोलॉजी के बाद दूसरा दूसरा जो मेरे पास स्टॉक आ रहा है वो जिसमें मैं मेरे को फ़ायदा हो रहा है वो है विसुवियस। तो चलिए विसुवियस को भी मैं बेच देता हूँ और इसको सेल कर देते हैं। इस इसको सेल हो गया ये भी विसुवियस विसुवियस फाइन। और किसके अंदर मेरे को ये देखिए यहाँ सब फिगर घटती जा रही है, जितना जितना मेरे को फ़ायदा होता जा रहा है। आज मेरे को लगता है कि थोड़ा ज़्यादा ही फ़ायदा। ये, ये एक हज़ार चौरासी रुपये है, इसको भी सेल कर देता हूँ। डेटा पैटर्न्स को, डेटा पैटर्न्स भी गया। और ये मेरे कौन सा स्टॉक और जिसमें पैसे मिल रहे हैं मेरे को फ़िलहाल चौरासी रुपये मिल रहे हैं, इसको इसको रहने देते हैं, एटी फोर रुपीज़ लेके क्या करूँगा। ये बीका जी के अंदर मेरे को थ्री हंड्रेड सिक्सटी वन मिल रहे हैं, चलिए इसको भी निकाल देते हैं, ये भी गया। आप देख रहे हैं पाँच हज़ार जो पाँच हज़ार था उसका एक पचपन रह गया। अभी और भी कोई स्टॉक होगा जिसमें मेरे को पैसा मिल रहा है, देखता हूँ कौन सा स्टॉक है जिसमें पैसा भी मिल रहा है मेरे को। ये स्टॉक है सात सौ तीन सात सौ तीन रुपये मिल रहे हैं तेजस नेटवर्क के अंदर, इसको भी सेल कर देता हूँ, आपके सामने कर रहा हूँ सेल। और पैसा कम हो गया, अब हज़ार रुपये का, हज़ार रुपये में शायद नहीं होगा क्योंकि अब दो तीन स्टॉक होंगे। छः सौ तिरानवे रुपये का थे ये, ये क्या चीज़ है, वी बी एल में नुकसान है। ये एमटार में थोड़ा पैसा मिल रहा है, एमटार एमटार में तीन सौ पचहत्तर रुपये मिल रहा है, एमटार को बेच देते हैं। ये तो ऊपर ही नहीं जा रहा, चलिए छोड़िए। तो अभी चार सौ तिरासी रुपये बाकी हैं। तो मतलब सवाल ये है कि जो पहले मैंने छब्बीस थे यहाँ पर अभी इकतीस हो गए। मुझे लगता है कि आज का मेरा करीब तेईस चौबीस हज़ार रुपये का, पच्चीस हज़ार रुपये का जो है प्रॉफिट हो गया। लेकिन दोस्तों सवाल ये नहीं है कि मेरा प्रॉफिट हो गया, सवाल ये है कि मैंने एक एक्शन लिया है, which is वो जो एक्शन है मैंने ग्यारह बजे लिया है। ग्यारह बजे एक्शन क्यों लिया है वो एक्चुअली देखने वाली बात है, जिसको मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। आप ये देखिए, मेरे पास NIFTY फिफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और ये मैं आपको ये यहाँ पर आप देखिए, नीचे देखिए, ये ये नौ बज के पंद्रह मिनट का ये यहाँ पर देखिए इकतीस आठ, नौ बज के पंद्रह मिनट के ऊपर मार्केट ऊपर खुली, फिर मार्केट नीचे आ गई। यहाँ पर मैं एक घंटे की कैंडल लगाई तो मुझे समझ में आ गया कि ये जो स्टॉक है, ये जो सॉरी ये जो मार्केट है ये गिरेगी हर हालत में। जैसे ही ये ग्यारह बज के छः मिनट में कंफर्म हो गया मेरे को, ग्यारह इसके बनते ही ये जैसे ही ये जो है सवा ग्यारह बजे के करीब मार हुई कैंडल पूरी बनी, यहाँ पर जो है मेरे को कंफर्म हो गया कि ग्यारह बज के पंद्रह मिनट से पहले ही कंफर्म हो गया था, इसलिए मैंने ग्यारह बज के छः मिनट, ग्यारह बज के तीन मिनट, चार मिनट, छः मिनट के अंदर मैंने पच्चीस स्टॉक बेच दिया। और उसके बाद आप देखिए मार्केट गिरी गिरी गिरी, अभी तक नहीं संभली। दोस्तों सवाल क्या है? सवाल ये है जब आप एक घंटे की मार्केट लेते हैं तो आपको जो है पैसा भी ऐसे ही मिलता है, और मतलब जब ये फॉल में तो when there is a free fall तो हम मार्केट कभी खरीदते नहीं है। स्विंग ट्रेडिंग जो होती है ना वो हमेशा UP TREND के अंदर होती है। तो मैंने आपको बता दिया NIFTY जो था वो <clears throat> आ, फेवर में नहीं था आ, कल BANK NIFTY फेवर में नहीं था, कोई ट्रिगर नहीं था। और आज इकतीस अक्टूबर को मेरे को जो है बीस हज़ार रुपये हर हालत प्रॉफिट बुक करना था, तो मैंने अपना जो है एक महीने का चालीस हज़ार रुपये का जो है प्रॉफिट जो है बुक कर लिया। अभी दूसरे उस पर भी मेरे को बुक करना पड़ेगा। बहरहाल अब चलिए देखते हैं कि जो जिन स्टॉक STOCKS के बारे में हम बात कर रहे थे उन STOCKS का क्या हुआ। अभी दोस्तों मैं यहाँ पर आपको BANK NIFTY लगा के बता देता हूँ। हालांकि अभी मार्केट ख़त्म होने के अंदर दस मिनट है, ज़्यादा चेंज नहीं होगा। और यहाँ पर एक घंटे की जगह अब मैं इसको एक वीक कर देता हूँ और एक वीक अब ये वीकली में हम आ गए हैं और वीकली आने के सॉरी ये वीकली आ गए हैं और इसको जो है मैं यहाँ पर लाइन चार्ट कर देता हूँ अच्छी तरह समझने के लिए। तो ये देख लीजिए वीकली बेसिस के ऊपर इसने सेल दे दिया है।
ओके, और अगर मैं आपको यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ और दिखाना चाहूँ यहाँ पर, तो आप ये देखिए, इसने कल भी जो है इसने ग्रेवस्टोन डोजी दिया था, आज तो इसने कंफर्म कर दिया है ग्रेवस्टोन डोजी। मुझे पता नहीं कि कल क्या होगा, राइट। ये तो है NIFTY बैंक की हालत। अब ज़रा NIFTY की हालत भी देख लेते हैं कि NIFTY जो है उसकी क्या पोजीशन है। NIFTY में भी वही है जो BANK NIFTY है वही NIFTY है। तो फ्रेंड्स कोई ट्रिगर अपने पास नहीं है और कल वैसे भी फ्राइडे है, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो मार्केट है उसका जो मूड है वो बहुत अच्छा नहीं रहेगा अनलेस अनटिल कल कोई बहुत अच्छा ट्रिगर एक हम, हमारे सामने नहीं आ जाए। और ज़रा लाइन चार्ट को भी देख लेते हैं, तो लाइन चार्ट तो जो NIFTY है उसने तो ऑलरेडी यहाँ पर वीकली बेसिस पे बोला हुआ है कि उन्नीस छः सौ छिहत्तर, आप देखिए यहाँ पर उसने सेल दिया हुआ है और वो अभी तक सेल दे रहा है। तो यकीनन जो है कल मार्केट जो है भले ही ऊपर खुले लेकिन वो गिरेगी नीचे की तरफ ही। और ज़रा BANK NIFTY को देख लेते हैं, BANK NIFTY क्या बोल रहा है उस हिसाब से। BANK NIFTY जो है ना वो भी वीकली चार्ट जो है ना वो भी वीकली चार्ट डाउन है। एक्चुअली मुझे लगता है कि मार्केट जो है ना कल बहुत डाइसी रहेगी, ऊपर भी जाएगी नीचे भी जाएगी। देखिए यहाँ पर एक्चुअली क्या सिचुएशन बैठ रही है, यहाँ सिचुएशन ये बैठ रही है कि यहाँ से मार्केट बाउंस भी हो सकती है क्योंकि ये डबल बॉटम लग जाएगा, लेकिन क्योंकि ट्रिगर हाथ में नहीं है कोई और जो NIFTY बैंक है वो सपोर्ट नहीं, नहीं NIFTY बैंक तो है, NIFTY बैंक का जो सपोर्ट है ना वो डाइसी है, पता नहीं होगा कि नहीं होगा, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, ट्रिगर नहीं है कोई हाथ में, तो क्वाइट पॉसिबल फ्राइडे होने की वजह से जो है हम एंड जो करेंगे वो हम डाउन ही करेंगे एंड। तो चलिए ये रही हमारी टोटल चाल के, और ये देखिए डेली बेसिस के ऊपर अगर इसका माइक्रो व्यू ले तो BANK NIFTY तो डाउन ही लगा रहा है। BANK NIFTY ने तो चार four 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 eight five पे ही डाउन बोल दिया था, वहां से तो करीब करीब ये चार सौ पॉइंट नीचे आ चुका है। चलिए दोस्तों ये रहा हमारा Nifty bank Nifty. Prediction is कि BANK NIFTY कैसे भी खुलेगा लेकिन क्लोज जो होगा वो क्लोज फॉल के अंदर ही होगा। अब देख लेते हैं वो दो स्टॉक जिस पे हमने बोला था कि जो स्टॉक है वो UP TREND के अंदर है, और आज भी देख लीजिए जो भारत फोर्ज है उसने आज भी पंद्रह रुपये दिए हैं, और जिसका चार्ट देख लेते हैं दोस्तों। जब चार्ट स्ट्रांग होता है ना तो ये देखिए वाह वाह है एकदम। हमने नौ सौ दस का टारगेट दिया था, हो सकता है नौ सौ दस, नौ सौ नौ, नौ सौ नौ तो क्रॉस कर ही गया है, नौ सौ नौ पैंसठ, नौ सौ दस तो हो ही गया है। तो ये शानदार UP TREND के अंदर है, कोई ज़रूरत नहीं है, बने रहिए अगर आपने ख़रीदा है, लेकिन ये मेरी राय नहीं है। और वैसे ही जो भारत फोर्ज है ये भी बिल्कुल वाह वाह है, वन ज़ीरो सेवन ज़ीरो के ऊपर इसने UP TREND दिया हुआ है। तो ये भी हमने जो दो शेयर्स के बारे में बोला था आपको, दोनों शेयर्स ऊपर है।
आ, मैंने अभी देखा नहीं है कि इकतीस अगस्त आज को आ, क्या होगा शेयर्स के अंदर, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि जब मैं आपको मंडे को मिलूंगा तो एक स्टॉक और डिस्कस करेंगे जो कि UP TREND के अंदर होगा। तो बस friends, thank you very much, have a nice day. Share में शेयर मार्केट में रहिए, पैसा कमाइए, थोड़ा सा शेयर मार्केट को समझ लीजिए, पैसा बेपनाह है इसके अंदर। और बाय the way मैं बता दूं आपको कि यहाँ पर ये जो भारत फोर्ज है, इसने यहाँ पर एक ना कप दिया है बिल्कुल, और जितनी कप की इसकी हाइट है, कप की हाइट आप देख लीजिए, उससे तो ये ऊपर जा चुका है and it is still continuing. ये बिल्कुल बड़ा जिसको बोलते हैं बॉम्बशेल स्टॉक है, रहिए इसके अंदर अगर आपने खरीदा है, और नहीं तो खरीदने से पहले अपने ब्रोकर से ज़रूर पूछ लीजिए। Thank you very much, have a nice day. मेरे साथ रहिए, शेयर मार्केट में टनाटन पैसा कमाइए।